एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। सैलरी में होगा उनचास हजार का इजाफा। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितने भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्र सरकार कर्मचारियों को जल्द वेतन बढ़ोतरी का तोहफा देने की तैयारी में है। उनकी न्यूनतम मूल सैलरी में भारी इजाफा देखने को मिलेगा। मीडिया रिपोर्ट की माने तो केंद्र की मोदी सरकार कर्मचारियों को बड़ी खुशखबरी दे सकती है। सरकार उनका फिटमेंट फैक्टर बढ़ाने पर विचार कर रही है। अगर फिटमेंट फैक्टर में इजाफा होता है तो कर्मचारी की न्यूनतम सैलरी में करीब आठ हजार रुपये तक की बढ़ोतरी होगी। अभी केंद्रीय कर्मचारियों को अठारह हजार रुपये न्यूनतम मूल वेतन मिलता है, जबकि केंद्रीय कर्मचारी इसे बढ़ाने की लंबे समय से मांग कर रहे हैं। अभी फिटमेंट फैक्टर दो दशमलव पाँच सात है, जिसे कर्मचारी तीन दशमलव छः आठ करने की मांग सरकार से कर रहे हैं। अगर सरकार उनकी इस मांग को मान लेती है तो कर्मचारी की न्यूनतम मूल वेतन या बेसिक पे अठारह हजार रुपये से बढ़कर छब्बीस हजार रुपये हो जाएगी। दोस्तों, मीडिया रिपोर्ट के अनुसार कर्मचारी संगठन फिटमेंट फैक्टर के मामले में सरकार के प्रतिनिधियों के साथ बैठक करेंगे। इस बैठक के बाद ही संभावना है कि न्यूनतम सैलरी में बड़ा इजाफा किया जाएगा। आपको बता दें कि पिछली बार फिटमेंट फैक्टर 2016 में बढ़ाया गया था, तब कर्मचारी का मूल वेतन छह हजार रुपये से बढ़कर अठारह हजार रुपये कर दिया गया था। अगर फिटमेंट फैक्टर बढ़ाया जाता है और कर्मचारियों की बेसिक पे अठारह हजार रुपये से बढ़ाकर छब्बीस हजार रुपये कर दी जाती है तो महंगाई भत्ते में इजाफा होगा। अभी महंगाई भत्ता बेसिक पे के इकतीस प्रतिशत के बराबर किया गया है। दोस्तों, आपको बता दें कि अभी अठारह हजार की बेसिक पे पर केंद्रीय कर्मचारी का फिटमेंट फैक्टर दो दशमलव पाँच सात के हिसाब से छियालीस हज़ार दो सौ साठ रुपये मिलता है, मगर फिटमेंट फैक्टर तीन दशमलव छः आठ होगा तो उनकी सैलरी में पचानवे हज़ार छः सौ अस्सी रुपये हो जाएगी, यानी उनकी सैलरी में उनचास हज़ार से ज़्यादा का इजाफा होगा। तो दोस्तों, वेतन निर्धारित करते समय भत्तों के अलावा जैसे D A, T A, H R A वगैरह कर्मचारी की बेसिक सैलरी को फिटमेंट फैक्टर दो दशमलव पाँच सात से गुणा करके निकाला जाता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।